जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, नवरात्रि की नौ तिथियां ऐसी होती है जिसमें बिना कोई मुहूर्त देखे कोई भी शुभ कार्य किया जा सकता है। शरद नवरात्रि के मौके पर सबसे ज़्यादा लोग अपने नए घर में प्रवेश करते हैं। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि नवरात्रि पर गृह प्रवेश करने पर घर में सुख और समृद्धि आती है, देवी लक्ष्मी का वास और कई गुना फल की प्राप्ति होती है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि क्या आप भी नवरात्रि पर अपने नए घर में गृह प्रवेश करने की सोच रहे हैं तो गृह प्रवेश करते समय आपको कुछ बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए। वो कौन सी बातें हैं जिसका आपको ध्यान रखना है उसकी हम जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। सबसे पहली बात हम जान लेते हैं कि गृह प्रवेश कभी भी रविवार, शनिवार और मंगलवार को ना करें, क्योंकि इन दिनों में उग्र ग्रहों का प्रभाव ज़्यादा होता है। ऐसे में नए घर में जाने से नकारात्मकता आती है। दूसरा है, अगर आप नवरात्रि में नए घर में जा रहे हैं तो मंगल कलश रखकर ही अंदर प्रवेश करें। इसके लिए मिट्टी या पीतल के दो कलश में जल भरकर द्वार के दोनों साइड रखें। अब इस पर आम के पांच पत्ते लगाकर रख दें। कलश पर सिंदूर से स्वास्तिक का निशान भी बनाएं और साथ में कलश के ऊपर शुद्ध घी का दीपक भी जलाएं। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आएगी। तीसरा है, गृह प्रवेश करते समय घर के मुखिया को पांच मांगलिक वस्तुएं जैसे नारियल, पीली हल्दी, गुड़, चावल गुड़ चावल लेकर अंदर जाना चाहिए। नए घर में प्रवेश करने से पहले सबसे पहले भगवान गणेश की मूर्ति, दक्षिणावर्ती शंख और श्री यंत्र की स्थापना करें। ऐसा करने से घर में मां लक्ष्मी का आगमन होगा, इससे धन की भी वृद्धि होगी। पांचवा है, घर में पहली बार अंदर घुसते समय पुरुष अपना दाहिना और स्त्री अपना बायां पैर आगे बढ़ाए। ऐसा करने से वास्तु दोष दूर हो जाएंगे। घर में खुशहाली लाने के लिए घर के ईशान कोण में एक जल से भरा कलश रखें। इस दौरान गणेश जी के किसी भी सिद्ध मंत्र का जाप अवश्य करें और उसके बाद पूजा स्थान में कलश की स्थापना करें। पूजा घर के अलावा रसोई का भी शुद्धिकरण करना चाहिए। इसके लिए पूरे किचन में धूप दीप दिखाएं। अब कुमकुम, हल्दी और चावल से चूल्हे पर स्वास्तिक का निशान अवश्य बनाएं। उसके बाद चूल्हे पर सबसे पहले दूध उबालें। ऐसा करने से घर में सकारात्मकता आएगी। रसोई में पहले दिन गुड़ व हरी सब्जियां रखना शुभ माना जाता है। इससे बुध ग्रह का प्रभाव बढ़ता है। गृह प्रवेश के दिन किसी भी जरूरतमंद या ब्राह्मण को भोजन कराने से पुण्य की प्राप्ति होगी। इससे घर में बरकत भी होगी। ध्यान देने वाली बात है कि गृह प्रवेश से पहले घर के मेन गेट पर अशोक या आम के पत्ते और गेंदे के फूल से बना तोरण अवश्य लगाएं।
रंगों की सहायता से माँ लक्ष्मी के पद चिन्ह और रंगोली भी आप बनाएं तो बहुत ही शुभ होगा। साथ ही साथ नवरात्रि में गृह प्रवेश करने पर दुर्गा सप्तशती का पाठ और रामचरितमानस का पाठ करना बहुत शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, ये मैंने कुछ बातें बताई, कुछ नियम बताए जो अगर आप नवरात्रि में गृह प्रवेश करने की सोच रहे हैं, नए घर में प्रवेश करने जा रहे हैं, तो ये कुछ ज़रूरी नियम आपको अवश्य अपनाने चाहिए, तभी आपका नए घर में प्रवेश आपके लिए शुभ, सफलता और प्रोन्नति लाएगा। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।